तो कैसे हो मेरे घुमकर दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी 10 जगाओं की जो आप घुमने जा सकते हो नैनिताल में तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए ट्रैवल लाइक प्रो योडियूब चैनल को और नोटिफिकेशन बेल दबाना मत भूलिएगा ताके हमारे वीडियोज, ट्रैवल टिप्स और ट्रिक्स आप तक पहुँच सकें बिना किसी रुकावट के उत्राखंड का सबसे मशूर और खुबसूरत टूरिस्ट प्लेस है नैनी ताल जो कुमाओं की पहाड़ियों के बीच बसा है अपने खुबसूरत नजारों और शान्त वादावरंड से नैनी ताल हमेशा से ही टूरिस्टों को अकरशित करता रहा है तो आईए आज जानते हैं जीलों के शहर नैनी ताल में घूमने की तस जगा नमबर एक पर है नैनी लेक नैनी ताल का दिल कही जाने वाली नैनी जील कुमाओं की पहाड़ियों में बसी सबसे प्रसिद जील है आधे चांद जैसी दिखने वाली ये जील सूरेदर और सूर्यास के समय बहुत ही आकरशक लगती है नमबर दो पर है नैना पीक नैनी ताल की सबसे उंची जगह जो 2611 मीटर की उंचाई पर है एक बहुत खुबसूरत जगह है इसे चाइना पीक भी कहते हैं यहां आप घुड़ सवारी करके भी पहुँच सकते हैं और चारो तरफ पहले खुबसूरत नजारों का मज़ा ले सकते हैं नमबर तीन पर है टिफिन टॉप टिफिन टॉप से नैनी ताल और पूरी कुमाव पहाड़ियों का एक बेहत अद्भुत नजारा देखने को मिलता है यहां के शांत और खुबसूरत नजारे तूरिस्ट्स को बहुत लबाते हैं नमबर चार पर है नैना देवी टेंपल नैना जील के उत्तरी छोर पर बसा है नैना देवी टेंपल हिंदुस्तान के 51 शक्ती पीठों में से एक है नैना देवी टेंपल यह मंदिर पंदरवी सदी में बना था और इसमें देवी की मूर्ती 1852 में स्थापित की गई थी नमबर पांच पर है स्नो व्यू पॉइंट समदो तर से 2270 मीटर की उचाए पर बसा यह व्यू पॉइंट जहां से आप नन्दा देवी ट्रिशूल और नन्दा कोट तीनों चोटियों को एक साथ देख सकते हैं मॉल रोट से आप यहां जाने के लिए केबल कार्ट कभी होपी होप कर सकते हैं नमबर शेपर है इको केव गार्डन केव गार्डन को इको केव गार्डन के नाम से भी जाना जाता है यहां आपको मिलेंगी छे अलग-अलग गुफाएं और साथ ही मिलेगा एक म्यूजिकल जो अब खाल ही में लगाया गया है नमबर साथ पर है किलबुरी बर्ड सेंचुरी अगर आप बर्ड वॉचिंग के शौकीन हैं तो किलबुरी बर्ड सेंचुरी आपको जरूर जाना चाहिए नैनिताल से सिर्फ बारा किलोमेटर की दूर फॉरेस्ट डिजर्व में बनी य 1899 में बना गवर्णर हाउस अपने किले जैसी बनावट के लिए लोगों को बहुत आकर्शित करता है नमबर नौ पर है हनुमान गड़ी 6401 फीट की उंचाई पर बना ये मंदिर 1950 में बनाया गया था हनुमान गड़ी के पास ही आपको देखने को मिलेगा शितला देवी ट मॉल रोड सबसे अच्छी और फेमस जगह है नैनी जील के समानांतर बसा मॉल रोड का पूरा बाजार रात को बेखत खुबसुरत दिखाई परता है तो दोस्तों ये थी ऐसी 10 फेमस जगह नैनी ताल में जो आपको जरूर विजिट करनी चाहिए अगर आप नैनी ताल के बारे में कुछ और जगह जानते हैं तो हमें कमेट बॉक्स में जरूर बताईएगा हमें इंतजार रहेगा आपके कॉमेंट्स का और जाते जाते इस वीडियों को लाइक जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा और मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में